तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक बार फिर Phd's classes में। Guys UP police, Uttar Pradesh police में काफ़ी अच्छी vacancy आज निकली हुई है, जिसमें पुलिस रेडियो संवर्ग में प्रधान परिचालक की है। प्रधान परिचालक यांत्रिक के पदों पर सीधी भर्ती का नोटिफिकेशन अभी अभी जारी हुआ है। तो हम इसमें डिस्कस करेंगे कि भाई इसके बारे में क्या eligibility criteria होगा, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एज होगी, क्या सिलेबस होगा, सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे विद डिटेल के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। देखिए इसमें जो है इन्होंने जो है बताया हुआ है कि हमारे कुल जो पद हैं इसमें देखिए अनारक्षित के लिए जो है तीन सौ नवासी पद हैं, आर्थिक रूप से कमजोर ई डब्ल्यू एस की जो है बानवे है, अन्य पिछड़े वर्ग दो सौ बावन है, अनुसूचित जाति के लिए एक सौ पचानवे सीटें हैं और जिसमें अनुसूचित जनजाति के लिए अट्ठारह सीटें हैं। कुल जो है आपके नौ सौ छत्तीस पदों पर ये vacancy आई है। तो देखिए इसमें कुछ जो है स्वतंत्रता सेनानी और भूतपूर्व सैनिकों के लिए भी जो है इतने पद दिए गए हैं। कौन-कौन इनको अप्लाई कर सकता है आगे हम डिस्कस करते हैं। देखिए इन्होंने यहाँ पे बता दिया है कि आपकी जो शैक्षिक अर्हता भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड से electronics, telecommunication, electrical, computer science, information technology और या इंस्ट्रूमेंटल, आप कह सकते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग में अगर आपने तीन वर्ष का डिप्लोमा किया हुआ है, तीन वर्ष का डिप्लोमा मतलब आपने अगर पॉलिटेक्निक की हुई है, और इन्होंने आगे भी दिया है कि अगर अथवा सरकार द्वारा इसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा अगर आपने उत्तीर्ण की है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके फॉर्म, फॉर्म देख लेते हैं कब से शुरू हो रहे हैं। देखिए जो इसके फॉर्म शुरू हो जाएंगे आपके, वो हो जाएंगे आपके बीस एक दो हज़ार बाईस से, बीस जनवरी से शुरू हो जाएंगे और आपके अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बाईस तक इनके फॉर्म आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। और आवेदन शुल्क की अगर मैं बात करूं तो जो, जो इन्होंने बताया है कि जो चार सौ रुपये जो है वो आपका जो है सभी के लिए इन्होंने कहा है कि चार सौ रुपये जो है आपको फ़ीस इसमें पे करनी पड़ेगी अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो। आयु सीमा की बात करते हैं तो देखिए इन्होंने कहा है कि आपकी जो है बीस वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो आप और अट्ठाईस वर्ष से आपकी अधिक आयु नहीं होनी चाहिए। इन्होंने डेट भी दी है कि आपको एक सात दो हज़ार बाईस को आपकी बीस वर्ष की हो गए हों और आप एक सात दो हज़ार बाईस के बाद आपकी जो है तीस से ज़्यादा ना हो, ये इन्होंने कहा है। इसके बीच के लोग क्या कर सकते हैं, इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं ऑनलाइन लिखित परीक्षा। इसकी ऑनलाइन जो लिखित परीक्षा होगी आपकी वो इसमें आपकी जो है चार सौ नंबर की होती है, जिसमें सौ अंक की आपकी हिंदी आएगी, सौ अंक का आपका जो है विज्ञान और सामान्य ज्ञान आएगा और संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता जो आएगी आपकी रीजनिंग जो आएगी वो सौ नंबर की आएगी और आपके जो है जो मैथ आएगा वो भी आपका क्या आएगा, सौ नंबर का आएगा। कुल आपका चार सौ नंबर का पेपर होगा आपका और ये आपका डेढ़ सौ मिनट का होगा, ढाई घंटे का आपका जो है एग्ज़ाम होगा। और इसमें जो है इन्होंने कहा है कि कि अगर आप ऑनलाइन लिखित परीक्षा के लिए प्रत्येक विषय में आपको 50 प्रतिशत अंक जो है प्राप्त करने में अगर आप विफल हो जाते हैं तो भर्ती के लिए आप प्राप्त नहीं होंगे। इन्होंने सीधा सीधा कह दिया है इस बात को। शारीरिक क्षमता की बात कर लेते हैं तो इन्होंने कहा है पुरुष अभ्यर्थियों के लिए जो शारीरिक क्षमता है आपकी, उनकी हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और अनुसूचित जनजाति वालों के लिए 160 सेंटीमीटर जो है उनकी हाइट होनी चाहिए। यहाँ इन्होंने कहा है कि सीना जो होना चाहिए वो आपका बिन फुलाए जो है 79 होना चाहिए और फुलाने के बाद आपका चौरासी सेंटीमीटर आपका होना चाहिए। मतलब पाँच सेंटीमीटर का जो है आपका सीने का फुलाव इसमें क्या है, अनिवार्य है। और अगर मैं महिलाओं के बात, बारे में बात करता हूँ तो महिलाओं की ऊंचाई जो होनी चाहिए वो एक सौ बावन सेंटीमीटर और अनुसूचित जनजाति की जो महिलाएँ हैं उनके लिए क्या एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर क्या होनी चाहिए, उनकी हाइट होनी चाहिए। और वज़न जो है इन्होंने कहा है कि महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम क्या है, चालीस किलोग्राम का क्या होना चाहिए, वज़न उनका आवश्यक है, होना ही चाहिए। और बात कर लेते हैं कि शारीरिक दक्षता क्या होगी आपकी, फिजिकल जो है लिया जाए, जो लिया जाएगा उसमें क्या होगी। तो इन्होंने कहा है कि जो 4.8 किलोमीटर जो है दौड़ लगाई जाएगी, 28 मिनट के अंदर आपको लगानी होगी, ये है पुरुषों के लिए। और आपको 2.4 किलोमीटर लगानी होगी महिलाओं के लिए, कि कितने मिनट में, 16 मिनट में उनको ये दौड़ लगानी होगी। और बाकी शारीरिक क्षमता इसमें बाकी और कुछ नहीं है। और फिर आगे हम बात कर लेते हैं, देखिए जो एक महत्वपूर्ण पॉइंट है, आयु सीमा में बहुत ज़्यादा बच्चे पूछते हैं। तो देखिए अनुसूचित जन जनजातियों को इन्होंने पाँच वर्ष की छूट दी गई है और अनुसूचित जनजाति को इन्होंने पाँच वर्ष की यहाँ पे भी दी है छूट, और अन्य पिछड़े वर्ग को भी इन्होंने पाँच वर्ष की क्या दे रखी है, छूट दे रखी है इन्होंने आयु सीमा में। तो ये था नोटिफिकेशन जो उत्तर प्रदेश पुलिस की तरफ से आया है। और Phd's classes आपको हर समय ऐसी सटीक बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी देती रहेगी, तो इसलिए आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना यार, कोई क्वेरी हो तो कमेंट कर देना। Thank you so much for watching my video, thanks.